हाय गाइस, इस सुपान भट्टाचार्य और इस वीडियो में हम बात करेंगे मेष राशि के बारे में, मेष राशि की लड़कियों के बारे में। तो मेष राशि की जो लड़कियां होती हैं, मेष राशि की जो लड़कियां होती हैं वो है डोमिनेटेड बाय मार्स, क्योंकि एरीज साइन मार्स से रूल्ड होता है, मंगल ग्रह से रूल होता है, ठीक है। तो ये लड़कियाँ काफ़ी डायनामिक होंगी, काफ़ी go getter type of personality होगी, हमेशा इनको मूवमेंट में रहना पसंद होगा, ये आलसी नहीं होती है। ये इनको ना कोई डिसीजंस बनाना पसंद है, लाइफ में स्टैगनेंट रहना इनके लिए आ, इनको बिल्कुल शोभा नहीं देता है। आई मीन <laughs> इनको बिल्कुल पसंद नहीं है और कभी भी स्टैगनेंट नहीं रहती है अपने लाइफ में। मूवमेंट इनको हमेशा चाहिए। आ, अश्विनी नक्षत्र में अगर इनका जन्म हुआ होता है, तीन नक्षत्र होते हैं अश्विनी, भरणी और कृतिका, तो अश्विनी में अगर जन्म हुआ होता है तो ये काफ़ी स्वीट होती है और बहुत अपने फैमिली का ध्यान रखती है, बहुत लविंग होती है। इनको लव रिलेशनशिप्स रखना बहुत पसंद होता है। लेकिन एक नेगेटिव साइड इनका एक ये हो सकता है कि आई मीन ये गलत आई मीन गलत लड़के के प्रेम में पड़ सकती है जो कि anti social kind of personality हो, थोड़े गुंडे टाइप के लोगों के साथ इनको ज़्यादा कई बार घुलते मिलते हुए देखा गया है। तो अश्विनी नक्षत्र वैसे बहुत स्वीट होती है, बहुत स्वीट टॉकर्स होती है, अपना काम ये बहुत आराम से किसी से अट्रैक्टिव लुक्स होता है, आइज़ भी बहुत सुंदर होती हैं, तो वो निकाल सकती है अपना काम, ठीक है, किसी से भी अपने स्वीट टॉक से। और वैसे भी बहुत अफेक्शनेट भी होती हैं और केयरिंग होती हैं। बस इनको अपने प्रेम जीवन के मामले में ध्यान रखना पड़ेगा। और वैसे ओवरऑल मेष राशि की जो लड़कियां होती हैं ये बहुत ही पहले कहा कि इम्पल्सिव और डायनामिक होती है। ये कोई भी स्टार्टअप करेगी तो इनिशिएटिव लेके उसको बहुत अच्छी तरीके से हार्डवर्क करके बिल्कुल किसी भी काम को डिले ना करके ये करती रहेंगी और लगे रहेंगी। अब बात करते हैं कि भरणी नक्षत्र, भरणी नक्षत्र की अगर लड़की होती है तो भरणी नक्षत्र is ruled by the planet Venus. Ashwini was ruled by Ashwini is ruled by the planet Ketu, बोलना भूल गया। तो ये नेचुरल हीलर्स भी होती हैं अश्विनी नक्षत्र की, ठीक है। अश्विनी के बाद भरणी, भरणी नक्षत्र, भरणी नक्षत्र की जो लड़कियां होती हैं ये काफ़ी अगेन वीनस रूल्ड है, वीनस मार्स का कॉम्बिनेशन बन जाता है, तो ये काफ़ी अट्रैक्टिव होती हैं। इनको आर्ट्स की तरफ काफ़ी ध्यान होता है। आप आ, इनको फिल्म इंडस्ट्री या फैशन इंडस्ट्री या आई मीन किसी भी प्रकार के ब्यूटी इंडस्ट्री में काफ़ी देख सकते हो, स्पोर्ट्स लाइन में इनको काफ़ी देख सकते हो आप, स्पोर्ट्स में भी काफ़ी अच्छा कर सकती हैं ये। और ये अच्छे मैथमेटिक्स में काफ़ी अच्छी हो सकती है ये, क्योंकि वीनस मार्स का कॉम्बिनेशन बन जा रहा है। Mars is the ruler of Aries और आपका जो ये बनता है आपका भरणी नक्षत्र, वो वीनस रूल्ड है। और ये दिखने में भी चार्मिंग होती है और इनको स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करना पसंद होता है। कई बार रूड हो जाती है, लेकिन इनको थोड़े से प्रॉब्लम आ सकता है प्रोजेनी रिलेटेड मैटर्स के लिए। भरण पोषण का नक्षत्र है ये, इनको दूसरों को नर्चर करना पसंद हो सकता है, होता है, लेकिन इनके खुद के बच्चे होने में थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। तो नेसेसरी प्रिकॉशंस और जो भी रेमेडीज़ हैं वो इनको करना चाहिए, डॉक्टर को उनकी सलाह लेते रहना चाहिए। अब आते हैं कृतिका का सिर्फ एक ही चरण आता है इसमें, पहला चरण जो है कृतिका का वो आता है। तो कृतिका का नक्षत्र की लड़कियां बहुत ही dynamic, leadership qualities, Krittika is ruled by sun. ये थोड़ा रिलेशंस को काटते हुए आगे बढ़ती हैं, ठीक है। अगर किसी के साथ रहना इनको पसंद नहीं होता तो बहुत जल्दी रिलेशनशिप काट सकती है। और ये अगेन लीडरशिप रोल्स में काफ़ी अच्छा होगी। सन रिलेटेड फील्ड्स में, एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड्स में भी काफ़ी अच्छा कर सकती हैं। किसी भी प्रकार के एक्टिविटीज़ में जहाँ पे भी लीडरशिप रोल्स का काम है, वो किसी भी फील्ड में हो, बहुत अच्छे लीडर्स साबित होती हैं और बिल्कुल घबराती नहीं हैं। थोड़ा एल्डरली लोगों के साथ इनको, कृतिका नक्षत्र के लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, अपने बड़े बुज़ुर्गों से थोड़ी अच्छी तरह बात करनी चाहिए। और रिलेशनशिप अगर आपको वो ना करे तो ऐसी बात नहीं कि एकदम तुरंत काट दें, थोड़ा धैर्य रखें, धीरज रखें और तभी जाके आई मीन डिसीजन ले, फाइनल डिसीजन ले, ठीक है, किसी भी रिलेशनशिप के मामले में। वैसे ओवरऑल देखा जाए तो मेष राशि अगेन बहुत ही डायनामिक, मेष राशि की लड़कियां बहुत ही डायनामिक होती हैं, सुंदर दिखने में होती हैं, इम्पल्सिव होती हैं, क्विक डिसीजन मेकर होती हैं, टाइम नहीं वेस्ट करती हैं। अश्विनी नक्षत्र की हुई तो बहुत ही आई मीन ये सबको सरपास कर जाएगी और आई मीन एकदम टॉप पोजीशन को हासिल कर जाती हैं और बहुत ही अच्छी अच्छी राशि है। बस इनको ये ध्यान रखना है कि इनको अपनी संगति का ध्यान बहुत रखना चाहिए और किसके प्रति ये प्रेम रखती है उसके आ, जब अपने घर वालों के बारे में सोचिए और किसी भी उल्टे सीधे प्रेम के मामले में लव के लव रिलेशनशिप में ना पड़िए और खुश रहिए, मस्त रहिए और वीडियो को लाइक कीजिए अगर पसंद आया, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को दबाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में।